कितने ही एत्यासिक पल आपकी गरिमामय उपस्तिती से जुड़े हुए हैं। फिर भी अनेक बार आप कहते रहे हैं। I have retired from politics, but not tired from public life. और इसे लिए इस सदन को नेत्रुतों देने कि आपकी जिम्यदारी भले ही पूरी हो रही हो। लेकिन आपके अनुभवों का लाब भविश में सुदिर्ग काल तक देश को मिलता रहेगा। हम जैसे अनेक सारवजिनिक जीवन के कायर करताओं को भी मिलता रहेगा। आदेने सभावति महोदाई आजहादे के अमृत महोसों में आज जब देश अपने अगले 25 वर्सों की नई आत्रा शुरू कर रहा है। तब देश का नेत्रूत्व भी एक तरह से एक नए यूप के हाथों में है। हम सब जानते हैं कि इस बारा में एक ऐसी 15 आगस्त मना रहे हैं जब देश के रास्पती, उपराश्टपती, स्पीकर, प्रधान मंत्री, सब के सब वो लोग हैं जो आजहाद भारत में प्यादा हुए है। और सब के सब बहुती साधारन प्रुष्ट भूमी से आते हैं। मैं समाता हुए उसका अपना एक सांकितिक महत्व है। साथ में देश के नए यूप का एक प्रती भी है। अधरिये सभावति महत्व है। आप तो देश के एक ऐसे उप्राश्ट पती है। जिसने अपनी सभी भुविकाओं में हमेशा युवाओं के लिए काम किया है। आपने सदन में भी हमेशा युवाओं सांसदों को आगे बढ़ाया। उन्हें प्रोथान दिया। आप लगातार युवाओं के समवाद के लिए युनिवर्सिटीज और इंस्टिजूशन्स लगातार जाते रहे हैं। नई पीडी के साथ आपका एक निरंतर कनेक्ट बना हुआ है। और युवाओं को आपका मारदर्शन भी मिला है और युवाओं भी आपको मिलने के लिए हमेशा उत्सुक रहे हैं। इन सभी संस्थानों में आपकी लोगपुरियता भी भौत रही है। मुझे बताया गया कि वाइस प्रसिदेन के रूप में आपने सदन के बहार जो भाशन दिये। उनमें करीब करीब 25 प्रतिशत युवाओं के बिश्वे रहे हैं। ये भी अपने आप में बहुत बड़ी भाशन है। आदर्णे सभावती महोत हैं। व्यक्तिकत रुप से मेरा ये सवभाग रहा है। कि मैंने बड़ी निकट से आपको अलग-अलग भूमिकाओं में देखा है। बहुत सेर्व आपकी भूमिकाओं ऐसी भी रही जिसमें आपके साथ कंदे से कंदा मिलाकर कार्य करने का भी मुझे सवभागी मिला है। पार्टी कायरकरता के रूप में आपकी वैचारिक पतिवध्यता रही हो। एक विधायक के रूप में आपका कामखाज हो। साउसत के रूप में सदन में आपकी सक्रियता हो। भारती जनता पार्टी के दिर्ष के रूप में आपका संग्षनिक कौशल्य और लीडर्शिप की बात हो। केमिलेटी मंत्री के रूप में आपकी महनत, नवाचार का आपका प्रयास और उससे प्राप्त सफलता है। देश के लिए बहुत उपकारक रही है। या फिर उपराश्ट्पती और सदन में सभावती के रूप में आपकी गरिवा और आपकी निश्टा। मैंने आपको अलगलग जिम्मेदारियों में बड़े लगन से काम करते भी देखा है। आपने कभी भी किसी भी काम को बोज नहीं माना। आपने हर काम में नए प्राण फुकने का प्रयास किया है। आपका जजबा, आपकी ये लगन हम लोगों ने निरंतर देखी है। मैं सदन के जरिये प्रतेक मानिये सांसद और देश के हर युवा से कहना चाहूंगा। कि वो समाज, देश और लोगतंतर के बारे में आपसे बहुत कुछ सीख सकते हैं। लिसनिंग, लर्निंग, लीडिंग, कनेक्टिंग, कम्मिनिकेटिंग, चेजिंग, और रिफ्लेक्टिंग, रिकनेक्टिंग, जैसी किताबे आपके बारे में बहुत कुछ बताती हैं। आपके यह अनुभाव हमारे युवाओं को गाइड करेंगे और लोगतंतर को मजबूत करेंगे। अधेर रास्पति महोदाय, आपकी किताबों का जिक्र मैंने इसलिए किया। क्योंकि उनके टाइटल में आपकी वो शब्द प्रतिवहा जलकती हैं, जिसके लिए आप जाने जाते हैं। आपके वन लाइनर्स, विट लाइनर्स होते हैं, और विन लाइनर्स भी होते हैं। याने उसके बाद कुछ और कहने की जरुरत ही नहीं रह जाती है। यूर इच वर्ड इजहर्ड, प्रिफर्ड, एंड रेवर्ड, एंड नेवर काउंटर्ड। कैसे कोई अपनी भासे की ताकत के रुप में और सहजता से इस सामर्थ के लिए जाना जाएं। और उस कौशल्थ से स्थीतियों को दिशा मोरने का सामर्थ रखे। सच मुझ मैं आपके इस सामर्थ को मैं बढ़ाई देता हूँ। साथियों हम जो भी कहते हैं वो महत्वपूर्ण तो होता ही है। लेकिन जिस तरीके से कहते हैं उसकी एहमियत जादा होती है। किसी भी समवात की सभलता का पैमाना यही है कि उसका गहरा इंपेक्ट हो। लोग उसे याद रखें और जो भी कहें उसके बारे में लोग सोचने के लिए मजबूर हो। अभिवक्ति की इस कला में वेंकियाजी की दक्षता उस बात से हम सदन में भी और सदन के बार देश के सभी लोग भली भाती पर चीत रहें। आपकी अभिवक्ति का अंदाच जितना बेबाक है उतना ही बेजोड भी है। आपकी बातों में गहराई भी होती हैं गंभीरता भी होती है। वानी में वीड भी होता है और बेड भी होता है। आपका तरीका ऐसे ही किसी बात के मर्व को छू जाता है और सुनने में मधूर भी लगता है। आधनिय सभावति महोड़ें अपने दक्षीर में छात्र राजनीति करते हुए अपना राजनीतिक सफर शुरू किया था तब लोग कहते थे कि जिस विचार धानत से आप जुड़े थे उसका और उस पार्टी का निकड़ भविश में तो दक्षीर में कोई सामर्थ नजर नहीं आता है लेकिन आप एक सामान्य विद्यार्दी कारकरता से यात्रा शुरू करके और दक्षीर भारत से आते हुए कुछ पार्टी के राष्टी अद्रश के श्रीज़ पत्तक पहुंचे यह आपकी एक अवीरत विचार निष्ठा कर्तव्य निष्ठा और कर्म के प्रती समर्पन भाव का प्रतीक है अगर हमाएं पास देश के लिए भावनाय हो बात कहने की कला हो भाषाई विवित्ता में आस्ता हो तो भाषा शेत्र हमारे लिए कभी भी दिवाव नहीं बनती है यह आपने सिद्ध किया आदर ये सभावती महोदे आपकी कही एक बात बहुत लोगों को याद होगी मुझे तो विशेस रुप से याद है मन हमेशा सुनाएं आप मात्रु भाषा को लेकर के बहुत ही तची रहे हैं बड़े आगरए ही लेकिन उस बात को कहने की आपका अंदाज भी बेघा खुबसूरत है जब आप कहते हैं कि मात्र भाषा आखों की रोशनी की तरह होती है मात्रु भाषा आँखों की रोशनी की तरह होती है और आप आगे कहते हैं और दूसरी भाषा चश्मे की तरह होती है ऐसी भावना रुड़े की गहराई स्वही बाहर आती है वेंकाय जी की मौझूद्गी में सदन की कारवाई के दौरान हर भारतिय भाषा को विशिष्ट एहमियत दी गई है आपने सदन में सभी भारतिय भाषाओं को आगे भड़ाने के लिए काम किया सदन में हमारी सभी 22 शुडूल लेंग्विज में कोई भी मानले सदस से बोल सकता है उसका इंतजाम आपने किया आपकी प्रतिभा आपकी निष्टा आगे भी सदन के लिए एक गाईड के रुप में हमेशा हमेशा काम करेगी कैसे संदस संसदिय और सिष्ट तरीके से भाषा की मर्यादा में कोई भी अपनी बात प्रभावी ढंग से कह सकता है इसके लिए आप प्रेरा पुंज बने रहेंगे आदर्या सभावधि महदाई आपकी नेत्रुत्व च्छमता आपके अनुशासन ने इस सदन की प्रतिवर्दता और प्रोडक्टिविटी को नई उन्चाई दी है आपके कायरकाल के वर्षों में राज सभावधि की प्रोडक्टिविटी 70 परसेंट बढ़ी है सदन में सदस्यों की उपस्तिती बढ़ी है इस दोरान करीब करीब 177 बिल पास हुए या उन पर चर्चा हुई जो अपने आप में किर्टिमान है आपके मारदर्शन में ऐसे कितने ही कानून बने हैं जो आधुनी भारत की संकल्पना को साकार कर रहे हैं आपने कितने ही ऐसे निर्णे लिए हैं जो अपर हाउस की अपड़ जर्नी के लिए याद किये जाएंगे सचिवाले के काम में और अधिक एफिशन्सी लाने के लिए भी आपने एक समीतिका भी गठन किया इसी तरह राजसभा सचिवाले को सुव्यवस्थित करना इन्फर्मेशन टेक्लोलोजी को बढ़ावा देना पेपरले काम के लिए इफिश सिस्टिम को लागू करना आपके ऐसे कितने ही काम है जिनके जर्ये उच्च सदन को एक नई उंचाई मिली है हमारी यहां सास्त्रों में कहा गया है नसा सभा यत्र नसंति वृद्दा नते ये न वदंति धर्म अर्थात जिस सभा में अनुभवी लोग होते हैं वही सभा होती है और अनुभव लोग वही है जो धर्म यानि कर्तब्य की सीख दे हैं आपने मार्दर्शन में राज सभा ने इन मानकों को पूरी गुणवत्ता से पूरा किया है आप मान्य सदस्यों को निर्देश भी देते थे और उने अपने अनुभवव का लाब भी देते थे और अनुशासन को ध्यान में रखते हुए प्यार से डाड़ते भी थे मुझे भी इस वाद है कि किसी भी सद्द से ने आपके किसी भी सब्द को कभी अन्य था नहीं लिया ये पूजी तब पैदा होती है जब व्यक्तिगत जीवन में आप उन आदर्शों और मानकों का पालन करते हैं आपने हमेशा इस बात पर बल दिया कि सवसद में व्यवधान एक सीमा के बाद सदन की अवमानना के बराबर होता है मैं आपके इन मानकों में लोग तंत्र की परिप्रक्वता को देखता हूँ पहले समझा जाता था कि अगर सदन में चर्चा के दोरान सोरगुल होने लगे तो कारवाही को स्थगित कर दिया जाता है लेकिन आपने समवाद, संपर्क और समनवे के जरिये ना सिर्फ सदन को संचालित किया बरकि उसे प्रोड़क्टिविट भी बनाया सदन की कारवाई के दोरान जब सदस्यों के बीश कभी ट्रक्राव की परिस्थिती पादा होती थी तो आप से बार बार सुनने को मिलता था Let the government propose, let the opposition oppose and let the house dispose इस सदन को दूसरे सदन से आये विधायकों पर निश्चित रुप से सहमती या असहमती का अधिकार है यह सदन उन्हें पास कर सकता है, reject कर सकता है या amend कर सकता है पर उन्हें रोकने की बादित करने की परिकलपना हमारे लोक्तंत्र में नहीं है आधर्निय सभावती महदाई, हमारी तमाम सहमत्यों रासहमत्यों के बावजूद आज आपको विधाय देने के लिए सदन के सभी सदस्य से एक साथ उपस्तित है यही हमारे लोक्तंत्र की खुपसूर्टी है यह आपके लिए इस सदन के सम्मान का उधारा है मैं आशा करता हूँ कि आपके कारिया, आपके अनुभव आगे सभी सदस्यों को जरूर प्रेना देंगे अपने विशिष्ट तरीके से आपने सदन चलाने के लिए ऐसे मांदन स्थापित किये हैं जो आगे इस पद पर आसिन होने वालों को प्रेलित करते रहेंगे जो लेगसी आपने स्थापित की है राठ सभा उसका अनुषराण करेगी देश के परती अपने जवाब देहिके अनुषर कार्य करेगी इसी विश्वास के साथ आपको पूरे सदन की तरफ से, मेरी तरफ से अनेक अनेक शुब कामनाय देता हूँ लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइब को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत दिए